भिंडी की सब्ज़ी मेरी फेवरेट सब्जियों में से एक है और हर तरह से बनाई गई भिंडी मुझे काफ़ी पसंद है। तो आज उन्हीं में से एक तरह की भिंडी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, जो बनाने में भी बहुत आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी। तो आपको भी मेरी तरह भिंडी की सब्ज़ी खाना पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन के बटन को क्लिक ज़रूर करें। आज हम बनाने जा रहे हैं लहसुनी भिंडी। तो लहसुनी भिंडी बनाने के लिए मैंने ले लिए हैं दो मीडियम साइज़ के प्याज, दो मीडियम साइज़ की हरी मिर्च, नौ से दस लहसुन की कलियाँ हम लेंगे और साथ ही लेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर। तो चलिए अब सारी चीज़ों को हम काट करके तैयार कर लेते हैं। तो प्याज को हम थोड़ा मोटा मोटा काट लेते हैं और प्याज का टेस्ट भिंडी में बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए प्याज का इस्तेमाल आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो इस तरह से मैं सारे प्याज को काट करके तैयार कर लेती हूँ। प्याज काट करके मैंने तैयार कर लिए हैं और जो हरी मिर्च ली हैं उन्हें भी इस तरह से मैं काट करके तैयार कर लूँगी। साथ ही लेंगे लहसुन और लहसुन को इस तरह हम बारीक कट कर लेंगे। लहसुन का हमें पेस्ट नहीं बनाना है क्योंकि हम सीधे ऑयल में इसे फ्राई करेंगे, जिससे लहसुनी भिंडी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। लहसुन के साथ साथ मैं डालने वाली हूँ इसमें एक साबुत लाल मिर्च और साबुत लाल मिर्च को इस तरह से मैंने काट लिया है। तो जब ये लहसुन के साथ पकेगी तो और भी अच्छा फ्लेवर आएगा सब्जी का। और अब बारी आती है टमाटर की, तो टमाटर को भी हम बारीक काट कर लेंगे ताकि ये सब्जी में अलग से नहीं दिखे, अच्छे से मैश होकर सॉफ्ट हो जाएँ। और यहाँ पर भिंडी मैंने पहले से ही मीडियम पीसेस में काट करके तैयार कर ली है। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने ली है कढ़ाई और मैं हमेशा भिंडी की सब्ज़ी स्टील की कढ़ाई में बनाना पसंद करती हूँ ताकि जो भिंडी में लेस बनती है वो सारी इस कढ़ाई में ही चिपक जाए और भिंडी बहुत ही अच्छी खिली खिली बने। तो यहाँ पर तीन से चार चम्मच हम तेल गरम कर लेंगे। आप चाहें तो ये सब्ज़ी सरसों के तेल में भी बना सकते हैं। तेल के गर्म होते इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और यदि आपको अजवाइन का फ्लेवर पसंद है तो आप अजवाइन का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं डाल रही हूँ इसमें साथ ही दो चुटकी हींग। तो यहाँ पर जीरा और हींग को हम कुछ देर के लिए पका लेते हैं और जैसे ही जीरा और हींग पक जाए तब इसमें ये जो लहसुन और लाल मिर्च हमने काट के रखी थी वो सबसे पहले ऐड करेंगे, क्योंकि हम लहसुनी भिंडी बना रहे हैं तो इसमें लहसुन का अच्छा सा फ्लेवर आना चाहिए। तो इससे ही सब्जी है वो अलग हटकर बनेगी और टेस्टी बनेगी। तो 10 से 15 सेकंड के लिए हम इस तरह से लाल मिर्च और लहसुन को पका लेते हैं। तो दोनों चीज़ें ही आप डालकर तड़के में पकाएँ, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। लहसुन को हमने 15 सेकंड पका लिया है। अब जो प्याज और हरी मिर्च हमने काट के रखे थे वो भी अब इसमें ऐड कर लेंगे और प्याज को ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि आगे ये भिंडी में भी पकेंगे, तो अभी आधा हम इन्हें पका लेंगे, यानी ये जब तक ट्रांसपेरेंट ना हो जाए तब तक इन्हें पका लें, ज़्यादा ब्राउन इन्हें नहीं करना है। तो देखिए प्याज थोड़े ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। तो अब इसमें हम कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे, जिसमें हम लेंगे हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और साथ ही ऐड कर लेंगे इसमें लाल मिर्च का पाउडर। मैं यहाँ पर आमचूर का पाउडर नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैंने इसमें टमाटर का इस्तेमाल किया है। यदि आप टमाटर का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो फिर आप इसमें आमचूर का पाउडर डाल सकते हैं। तो बस इन सूखे मसालों को भी इस तरह तड़के में थोड़ा पका लेते हैं, इससे भिंडी की सब्ज़ी का कलर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। मसाले हमारे पक चुके हैं तो अब इसमें हम डाल देंगे ये कटे हुए टमाटर। तो इसे अब मसाले जलेंगे भी नहीं और साथ ही हम डालेंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक। तो इससे टमाटर बहुत ही अच्छे से जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँगे। तो इस तरह एक दो बार हम लग चलाते हुए टमाटर को अच्छा सॉफ्ट होने तक पका लेते हैं। तो देखिए टमाटर अच्छे सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब इसमें हम भिंडी ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब भिंडी की सब्ज़ी को हमेशा लो फ्लेम पर ही पकाएँ, क्योंकि लो फ्लेम पर पकाने से भिंडी अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाती है, वो एकदम खिली खिली लगती है और काली भी नहीं पड़ती है। और हम मसाले वगैरह पहले ही ऐड कर चुके हैं, तो इससे जो भिंडी होती है वो वैसे भी मसालों की वजह से काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बन जाती है और देखने में भी सुंदर लगती है। तो हम कवर करते हुए दो तीन मिनट के लिए या जब तक कि भिंडी अच्छी सॉफ्ट ना हो जाए तब तक पका लेंगे। तो इस तरह एक दो बार बीच में ढक्कन हटाते हुए हम भिंडी की सब्ज़ी को मिक्स करते जाएँगे ताकि ये इवनली कुक हो जाए। और देखिए जितने भी भिंडी के अंदर लेस बन रही है वो सारी की सारी कढ़ाई में ही चिपक रही है। इसलिए भिंडी की सब्ज़ी को हमेशा आप एल्यूमिनियम की कढ़ाई में, लोहे की कढ़ाई में या फिर स्टील की कढ़ाई में बनाएँ, तो इससे भिंडी की सब्ज़ी बहुत ही अच्छी खिली खिली बनती है और टेस्टी भी लगती है। और यहाँ पर भिंडी की सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो लास्ट में हम डाल देंगे आधा चम्मच इसमें गरम मसाला और गरम मसाला डालकर आधा एक मिनट के लिए इसे और पका लेंगे। भिंडी की सब्ज़ी आपको जितनी ज़्यादा पकी हुई है उसी के अकॉर्डिंग आप इसे पका सकते हैं, लेकिन मुझे इसी तरह से ये भिंडी की सब्ज़ी पसंद है। और यदि भिंडी की सब्ज़ी को बहुत ज़्यादा पका लिया जाता है तो फिर उसकी जो न्यूट्रिशंस वैल्यू होती है वो भी कम हो जाती है। तो इसी तरह से आप भिंडी को लो फ्लेम पर पकाएँ, ये बहुत ही टेस्टी भी बनेगी और हेल्दी भी रहेगी। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ आप भी एक बार ज़रूर से ये भिंडी की सब्ज़ी बनाएं और कैसे बने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि आज का ये वीडियो आया है आपको पसंद तो प्लीज़ एक स्माइल के साथ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।